नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। आज आपके आगे लेके आ गए हैं Renault Kwid Climber 2021 और साथ ही 2022। आपको दिखाना चाह रहा हूँ, बताना चाह रहा हूँ क्या क्या अपडेट्स इसमें कर दिए गए हैं और होप करता हूँ आपको ये मेरी पेशकश समझ आएगी, पसंद आएगी। बाकी चाहे 2021 वेरिएंट हो चाहे 2022 वेरिएंट हो, दोनों के ही वीडियोस चैनल पे लाइव हैं या फिर बहुत ही जल्दी आपके सामने आ जाएंगे। उसके अलावा दोस्तों, अगर आपका कोई डाउट रह जाता है किसी भी गाड़ी के बारे में तो कमेंट सेक्शन में लिख के आप मेरे से पूछ सकते हैं। चलिए दोस्तों, बात करते हैं इन दोनों ही गाड़ियों की। तो मैंने कोशिश करी है कि दोनों में ही सेम कलर पिक करूं ताकि आपको डिफरेंसेस एग्जैक्टली समझा सकूं, बता सकूं। और प्राइस में भी थोड़े से डिफरेंसेस थे, बट पुरानी वाली गाड़ी के प्राइजेस की बात करने की अब हमें ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब अगर आप गाड़ी ख़रीदते हैं तो फिर आपको नए वाले प्राइजेस ही देने पड़ेंगे। दोस्तों, ज़ंस्कार ब्लू ये शेड है और Kwid Climber यानी कि टॉप एंड वेरिएंट इन गाड़ियों को बोला जाता है। दोस्तों, पहले 2021 में इसमें ऑरेंज इंसर्ट्स आया करते थे और अब 2022 में अपडेट होने के बाद इसमें वाइट इंसर्ट्स प्लस कुछ अपडेट्स आ चुके हैं। तो चलिए एक आउटलाइन में आपको दिखाते हैं कि कौन सी क्विड आपको बेहतर लगती है, ये ज़रूर आप कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। अब दोस्तों, ये जो लेफ़्ट साइड में आप देख रहे हैं जिसका ऑरेंज ORVM है, ये क्विड है 2021 और ये जो राइट साइड में आप देख रहे हैं जिसका ORVM white colour में फिनिश्ड है, ये क्विड है 2022। तो चलिए एक एक करके डिटेल्स चेक करते हैं और बताते हैं आपको क्या क्या डिफरेंसेस या क्या क्या अपडेट्स दे दिए गए हैं 2022 वाली क्विड के अंदर। सबसे पहले आ जाते हैं एक क्लोज लुक की तरफ और बात करते हैं फ्रंट की। तो दोस्तों, ये आप देख सकते हैं ओल्ड क्विड का फ्रंट। तो यहाँ पे आपको ऑरेंज इंसर्ट देखने को मिल रहे थे हेडलैम्प के वहाँ, और नीचे स्किड प्लेट अगर आप देखेंगे तो इसमें भी ऑरेंज इंसर्ट आ रहे थे। बाकी अब आ जाते हैं अपनी 2022 यानी कि लेटेस्ट अपडेटेड क्विड की तरफ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको वाइट इंसर्ट आ चुके हैं, जैसे स्पोर्टी वाइट रेनो बोलता है, और स्किड प्लेट में भी अगर आप देखेंगे तो ऑरेंज की जगह ये वाइट इंसर्ट्स आ चुके हैं। दोस्तों, फ्रंट में कुछ इतना ही डिफरेंस था, ऑरेंज हट के अब वाइट हो चुका है। ऑरेंज वाला कंटिन्यू किया जाएगा कि नहीं, इसकी अभी तक कोई कंफर्मेशन नहीं आई है रेनो द्वारा। आ जाते हैं साइड में टायर की तरफ। तो wheel around cladding, wheel cover greyish finish में और क्लैडिंग के साथ साथ ऑरेंज कलर में इंडिकेटर दिया गया है। वहीं अपने लेटेस्ट वेरिएंट की तरफ आएँ तो यहाँ पे व्हील कैप्स को अपडेट किया गया है डुअल टोन फिनिश के अंदर और पियानो ब्लैक फिनिश हो गई है बेस में, प्लस स्पोर्टी वाइट एक्सेंट्स आ चुके हैं। बाकी क्लैडिंग यहाँ पे भी दे दी गई है और इंडिकेटर्स आपको क्लियर लेंस यहाँ पे दिखाई देंगे। दोनों की साइड लुक आप ले सकते हैं और दोनों के ही फ्रंट डोर पे अगर आप देखेंगे तो क्लाइंबर की बैजिंग कर दी गई है। दोनों ही सिर्फ 1 लीटर इंजन ऑप्शन के साथ आती थी और अब भी इसी इंजन के साथ आएंगी।
अब आ जाते हैं और क्लोज लुक की तरफ। तो ORVM orange colour का आता था ऑरेंज वेरिएंट वाली में, और रूफ रेल के अंदर भी ऑरेंज इंसर्ट था पहले। वहीं बात करते हैं अब नई वाली की, तो इसके अंदर अब ORVM white insert के साथ आ रहा है और इवन अगर आपकी रूफ रेल्स की बात करी जाए तो इसमें भी वाइट इंसर्ट कैरी ऑन कर दिया गया है। बाकी दोस्तों ये ऑरेंज या वाइट इंसर्ट में से आपको कौन सी फिनिश ज़्यादा अच्छी लग रही है, बार बार पूछ रहा हूँ, ज़रूर बताइएगा। अब दोस्तों इंटीरियर में जाने से पहले एक्सटीरियर में एक और जगह रह गई थी जो कि है दोनों का ही रेयर। तो यहाँ पे आप स्किड प्लेट देखेंगे तो पहले आया करती थी ग्रेश फिनिश में और इस पर ऑरेंज टचेस थे, जबकि अब नई वाली की तरफ आपको लेके चलता हूँ। इतना आप दूसरी साइड भी एक नज़र बना सकते हैं दोनों ही गाड़ियों में और देख सकते हैं कैसी गाड़ी आपको कौन सी अच्छी लग रही है, कौन सी बुरी लग रही है। ये आ चुका हूँ मैं नई वाली के रेयर की तरफ और सेम स्किड प्लेट है, बस ऑरेंज की जगह यहाँ आ चुके हैं स्पोर्टी वाइट एक्सेंट्स। चलिए दोस्तों पहले देख लेते हैं पहले वाली में इंटीरियर में क्या क्या अपडेट्स थे। तो डोर पे हल्का सा ऑरेंज इंसर्ट था, उसके अलावा टच स्क्रीन सिस्टम के सराउंड में ऑरेंज इंसर्ट था, पैसेंजर डोर पे भी ऑरेंज इंसर्ट देखने को मिल रहा है। सीट फैब्रिक की बात करें तो क्लाइंबर की बैजिंग वाइट और ऑरेंज इंसर्ट्स सीट फैब्रिक में भी दे दिए गए हैं और यहाँ पे आप देखेंगे तो ऑरेंज इंसर्ट गियर नॉब के भी सराउंड में दिया गया। बाकी स्टीयरिंग पे आप देखेंगे तो वाइट और ऑरेंज स्ट्राइप्स दी गई हैं लोअर पार्ट में। रेयर में देख लेते हैं तो ये आपके सामने है और यहाँ पे आप देख सकते हैं तो पहले रेयर डोर के अंदर भी यहाँ पे ऑरेंज इंसर्ट आया करता था, बट ये बाद में अपडेट में हटा दिया गया था। और होप करता हूँ सभी चीज़ें आपने इजीली देख ली होंगी। बाकी फीचर्स में एज सच कोई बड़ा अपग्रेड नहीं है। अब चलते हैं अपनी नई वाली गाड़ी की तरफ, वहाँ दिखाता हूँ आपको क्या डिफरेंसेस हैं। बाकी दोस्तों ऑरेंज हर एक को पसंद नहीं आता था, ये एक बहुत बड़ा रीज़न हो सकता है कि रेनो इंडिया ने क्विड को अब वाइट एक्सेंट्स के साथ उतारा है। चलिए यहाँ पे सेम अपडेट है, डोर पैनल में ऑरेंज की जगह अब वाइट इंसर्ट आ चुका है। उसके अलावा स्टीयरिंग एज it is है, यहाँ पे वाइट और ऑरेंज दोनों ही टचेस हैं। यहाँ पे आप देखेंगे तो वाइट आ चुका है म्यूज़िक सिस्टम के सराउंड में भी और गियर नॉब के सराउंड में भी। बट दोस्तों सीट फैब्रिक में अगर कलर की बात करें तो ये उतना ऑरेंज नहीं है जितना उस वाली गाड़ी में मैंने आपको दिखाया। ये एक लाइट ऑरेंज या येलो स्टोन मैं कह सकता हूँ। और जब रेनो इतना अपडेट कर ही रहा था तो मेरे हिसाब से सीट फैब्रिक को या सीट कवर को, कलर को भी चेंज करना चाहिए था। यहाँ पे आपको ऑरेंज कैसा लग रहा है, सभी चीज़ें वाइट होने के बाद ये ऑरेंज अटपटा लग रहा है या नहीं लग रहा है, ये ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। बाकी और कोई ज़्यादा अपडेट्स नहीं है, सिर्फ एक कलर का फ़र्क कर दिया गया है।
रेयर सीट में भी दिखा देता हूँ आपको, तो यहाँ पे भी कुछ नहीं है वाइट इंसर्ट वगैरह। बट अगर बात करते हैं इन सीट फैब्रिक की, तो ये जो लाइट ऑरेंज है या ऑरेंज कलर है, ये यहाँ पे मेरे को थोड़ा अटपटा फील हो रहा है। इसे चाहते तो कहीं ना कहीं वाइट इंसर्ट्स के साथ बेटर फिनिश किया जा सकता था। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं अपने वर्डिक्ट की और फिर आपको बताते हैं बाकी चीज़ों के बारे में। बाकी ये व्हील कवर मेरे को काफ़ी अच्छे लगे, एक बहुत ही अच्छा इम्प्रूवमेंट इसे एक्सटीरियर की लुक में मिल रहा है इन व्हील कवर की वजह से। चलिए दोस्तों, दोनों ही गाड़ियाँ आपको दिखा दी हैं। कोई फीचर्स में कोई ख़ास अपडेट नहीं है, सिर्फ जो जो अपडेट्स थे मैंने आपको जस्टिफाई करके दिखा दिए हैं। पुरानी वाली कंटिन्यू करी जाएगी या नहीं जाएगी इसके बारे में कोई अपडेट नहीं है। बाकी जितना वेबसाइट वगैरह पे मेंशन्ड है, अब सिर्फ आपको वाइट एक्सेंट्स के साथ Kwid Climber देखने को मिलने वाली है। और ये वाली भी काफ़ी अच्छी सेल पाया करती थी, और अब क्योंकि ऑरेंज सबको पसंद नहीं आता है वाइट इंसर्ट्स में, मुझे कहीं ना कहीं उम्मीद है कि और बेहतर सेल्स ये अचीव कर पाएगी। बात कर लेता हूँ नई वाली की प्राइसिंग की, तो मैनुअल के अंदर 5,41,500 एक्स शोरूम के प्राइस में ये आ रही है। और वहीं बात करें AMT में या EGR में, तो 5,83,500 के एक्स शोरूम प्राइस में नई वाली Kwid Climber आपको दी जा रही है। चलिए दोस्तों, मिलते हैं बहुत जल्द एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।